kalka विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि kalka में घरेलू बिजली और सिंचाई की बिजली हो रही है बाधित, इससे जमींदार और किसान परेशान हैं, लोगों को कब मिलेगा छुटकारा। kalka हलके से विधायक प्रदीप चौधरी ने बुधवार को कहा कि घरेलू और सिंचाई की बिजली की खराब स्थिति पर चिंता जताते हुए कहा कि बिजली विभाग के अधिकारियों से बिजली संकट दूर करने पर जोर दिया। विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि गोगा जाहर पीर के मेले चल रहे हैं, ऐसे में बिजली कटौती को जल्द से जल्द दूर किया जाए ताकि लोगों को ऐसे धार्मिक आयोजनों पर परेशानी न झेलनी पड़े। kalka विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि विधानसभा kalka में बिजली विभाग में स्टाफ की काफ़ी ज़्यादा कमी है और बिजली के फॉल्ट ठीक करने में बहुत समय लगता है। यहाँ तक इंतजाम की भारी कमी है। लोग अपने साधनों से बिजली फॉल्ट ठीक करने में मदद भी कर रहे हैं। बिजली की किल्लत से पेयजल सप्लाई पर बड़ा असर पड़ता है और यहाँ तक दुकानदारी भी प्रभावित होती है, क्योंकि अधिकतर काम बिजली पर निर्भर है और बिजली नहीं आने से जीवन शैली पर असर पड़ता है। उन्होंने कहा कि यदि लोग विरोध करते हैं तो उन्हें कानून का डर दिखाया जाता है। पिंजौर ब्लॉक के रायतन और दून एरिया में बिजली संकट पर जिक्र करते हुए kalka विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि दून और रायतन एरिया के कई गांवों में रात भर से सुबह तक फ़ोन आ रहे हैं कि बिजली की कटौती से लोग परेशान हैं। प्रतिदिन घंटों बिजली कटौती के कारण लोगों को बगैर बिजली के रहने को विवश होना पड़ रहा है। बिजली विभाग तारे में फीडर लोड की मरम्मत के नाम पर सुबह एक से दो घंटे के अलावा दोपहर व रात को लगातार बिजली कटौती कर रहा है। मरम्मत के नाम पर बिजली घंटों के लिए काटी जा रही है। ऐसा तब है जब विभाग ने बिजली की कटौती करने के पूर्व आम लोगों को इसकी सूचना देने का नियम बना रखा है। इसके बाद भी बिना लोगों को सूचना दिए मनमाने ढंग से बिजली कटौती जारी है। इससे बिजली उपभोक्ताओं में रोष बढ़ता जा रहा है। kalka विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि घरेलू बिजली के अलावा सिंचाई की बिजली भी बाधित हो रही है। किसानों को इस वक्त धान के लिए ज़्यादा सिंचाई की जरूरत है, लेकिन लोगों को किसानों के अनुरूप बिजली सप्लाई नहीं मिल रही।